माइक नमबर एक से गर कोई सवाल हो तो करें जैसे आपके अंदर जो यह है जैसे बाइबल का अपनी इसलम का यह है कुरान है तो इसी तरह हमारा भगवत गीता है और जो भगवान के बारे में जानना है यानि अल्ला के बारे में जानना है तो अगर हमारा है तो भागवतम है तो भागवतम से हम लोग हमारा चलता है सब कुछ अगर यह है वेद तो हमको सुर्ख तक जाने के लिए है लेकिन हमारा जो भ बहुत आदमी सुकी रहता है बाकी तो मैं और कुछ सवल कुछ परसनल पूछना चाहता हूँ बाद में मैं आपको मिलके सब को पूछूंगा सब के सामने नहीं पूछ सकता लेकिन आपका प्रवचंग सुनके मुझे बहुत आनंदा है हमारे हिंदू भाई ने कहा है कि वो काफी मेरे तकरीर देखते है टीवी पे और प्रसन होते है खुसान जब मैं हिंदू धर्म के बारे में कहता हूँ और वो कहते हैं कि वो सनातन धर्म को मानते है और सनातन धर्म में भी आपको शायद ये पता होगा कि सबसे अवल किताब भगवत गीता नहीं है वेध है भगवत गीता सनातन धर्म अगर आप पढ़ेंगे आरियसमाज आप आरियसमाज़िए सनातन धर्म में बहुत से किसम है आपको इस्कौन से मैं वेटा था एक बर कलकता में, और कलकता में तकरीर थी मेरी, उस वक्छ बारिश आती है, बारिश तो हो गई, लेकिन मेरे साथ आने वारे थे इस कौन के हैड कलकता के, हम लोग दोनों जाते एक वैन में, वैनिटी वैन मतलब जो बड़े मैज़ान में, हैं तो माशाला मैज़ मैं बेटा था, तो उन्हें वो ही बात कहीं जो आपने कहा, हमाले सबसे अवल है भगवद गीता, मैंने बोला ठीक है, और कहें का वेद भी ठीक है, तो मैंने पूछा, ये भगवद गीता, हिंदू धरम में, दो किसम की किताब है, एक है, शूति, एक है स्मृति, शूति मत मतलब जो भगवान की भीजी हुई किताब, वेद और उपनिशद, उसने कहा, बिल्कुल सही, स्मृति किसे कहते है, तो उसने कहले लगा, स्मृति कहते है, वो जो आदमी की लिखी हुई किताब है, मिसाल के तो पर मनु स्मृति, तो मैंने पूछा, ये रामायन और महबरत स्मृति मतलब, दूसरी किताबे, मनु स्मृति, इतिहास, मैंने पूछा, ये माबारत क्या इतिहास है, तो मैंने उसने पूछा, गुरु जी, ये बात मेरे इल्म के हिसाब से, भगवत गीता, एक हिस्सा है माबारत का, अटरा चैप्टर का सही है, अरे बिल्कुल सही है, बहुत इल्म लगते हैं, मैंने बेशा, तो जब भगवत गीता माबारत का हिस्सा है, तो माबारत स्मृति है के शुदि है, चुब बेड़े, स्मृति है बोला, तो स्मृति उपर के नीचे, तो बोले हाँ, आपके पास दिल्म है न, इसलिए आप जानते हैं, हम लोग को कह बहुत गीता हुची है, लेकिन आप सही कहते है, यह बहुत गीता वेध का निचोड़े, निचोड़े लिकिन वेध उपर है, धुदा की किताब है, बहुत गीता, इनसान की लिखी है, किस के दर यह, स्कॉलर्स किताब् предлаг आपके इसकृन क के गृृरू भी कहेंगे हो, लेक सही कहते हैं तो मैं कहूंगा अगर वे अगर वेद और भगवत घीता में टक्रावें किसकी बात मानेंगे तो बोल अम दोबर पे तो हम कहते हैं भगवत घीता ऊपर रहे लिकिन Arts के आप क्या दिल में इतू मैं डबल स्टेंडर् में बदल जाता है क्या तू प्लस टू फोई रहता है चाहे वो second standard में या 10 standard में 2 प्लस टू वोई रहेगा 4 बदलेगा नहीं तो मैं यह कहता हूं गुरू जी से आपके संग से कि आप अपनी किताब लोगों में आम करो हिंदूों में आम करो वेद लेकिन हिंदू दर्म में सिर्फ ब्रहमन भी वेद को पढ़ सकता है शत्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों बाकी लोग नहीं पढ़ सकते हैं वेच्वियाद शूद्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों हमारे मदब में उच निच नहीं है काला या सफेद, अमीर या गरीब, राजा या फखीर, पुरान बढ़ता है नमास के लिए जब उस इश्वर की हम अबादत करते है जब खड़े होते नमास के लिए कंदे ते कंदा मिला के करते हैं या वो फकीर या अमीर या गरीब, फकीर या राजा साथ में खड़ा है तो कंदे ते कंदे मिला के खड़ा होता है और आप या जिखेंगे और मैं अल्हम्दलिल्ला कई बार साओधिय रहा गया हूँ और किंग अब्दुल्ला की दावत पे भी गया हूँ माशालला उनकी सेक्यूरिडी रहती है तो सेक्यूरिडी हड़ जाती है आप साथ में तो साथ में अल्हम्दलिल्ला राजा या फकीर, अमीर या गरीब, काला या सफेद, यक्सा है तो मैं ये कहना चाहता हूँ अब बलकु सही कह रहे थे कि वेद स्वर की बात करता है, लेकिन खुदा की बात भी करता है भगवद गीता में भी स्वर की बात लिखा है, खुदा का भी लिखा है आप बोले अल्ला के करीब आने के लिए भगवद गीता सही है बराबर दिया मैं ये नहीं कही रहा हूँ इसके लिए अभी वेद तो संस्कृत में है वो पड़ नहीं सकते लेकिन जो भगवद गीता है बहुत सारी इसमें ट्रांसलेशन हो गई लिए और जो भगवद गीता है बहुत सारे आदमी ने लिखी हुए गरबन 200-300 लोगों ने लिखी है आपने आपने इसाब से बिल्कु अग्मी है आज इट इस लिखा हुआ है यानि वो परम परबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब इसने बिजिगर मझाइब की किताब है जैसे वक्त जाने लगे बदलते के आप बिल्कु सही कह तिन सो किताब है बाइबल स्विक्ड़ों किसम हमारे आ एर एप में 200 किताब है आप किसमें मानेंगे कुरान आप लो कोई भी कुरान लो इंडिया में अमेरिका में, यूके में, इंदुस्तान में, पुना में, हूब हो वही है एक लख की बात दूर रही आ की मातरा, ई की मातरा जबर जेर पेश वो भी फरक नहीं है फत्ता दम्मा कसरा में भी फरक नहीं है ओरिजनल कुरान में तो फत्ता दम्मा कसरा थाने लेकिन आज जब हम पढ़ते हैं माशाला तो मैं यह कहना चाहता हूँ जितनी किताबे पहले आए आज भी आप बिल्कुल सही कहते है भगवत गीता वेत का निचोड़े लेकिन जब निचोड़ होता है वो असली फल से वंटडिक करे तो फल और एहमे मैं बिल्कुल मानता हू स्वामी पगुपता मानते हैं कि भगवत गीता क्या है वेत का निचोड़े और वो कहते हैं मैं भी पढ़ चुका है आपकी भगवत गीता आज दिटीज पढ़ चुका है उसमें ही लिखा उसका ही टांसलेशन था भगवत गीता आत्याय नंबर सांथ श्लोका नंबर 20 में जो कोई दुनियादारी के पीछे भागता है वो गलत खुदाओं के पीछे भागता है आपकी भगवत गीता में लेकर आज दिटीज में और उसका प्रिफेस पड़े ही उसमें लिखा है कि ये जो वेध है वो गाई है बोश से गाई है और क्रिशन क्या है दूद निकालने वारा इंसान और दूद क्या है भगवत गीता है सभी कह रहा हूं के नहीं प्रिफेस में लिखे लए कौन कहता है आपके स्वामी प्रभू पदा मुझे उसका टांसलेशन पसंद है अक्सर हमारे हमाँ भी महाशायला पचास से ज्यादा भगवत गीता है मैं लेकिन स्वाम लेकिन निचोड मतलब ने कि असल फल को गाई को छोड़ देंगे गाई चले जाएंगी तो दूद क्या करेंगे आप गाई रहेंगी तो दूद मिलते रहेंगा ना दूद को लेंगे गाई को मार देंगे दूद आपको खतम हो जाएंगा भाई गाई को जिन्दा रखो रो आपकी भगवत गिता में लिखा है चैप्टर नमबर चार में वर्स नमबर साथ से नाट में यह धर्मस किया और युग युग में जब भी परेशानी आएंगी धरती पे तो मैं एक रूप हासल करूँगा आउतार आउतार की सही मानिया आपको मिलेंगा वेश से उसमें पता आउतार कलकी आउतार में मानना ही पड़ेंगा फिर यह आप कहा सकते हैं मैं असल भक्तूं बगवत गिता का वो तो है आपने जो बता है कलकी आउतार तो आने वाला है आ आ चुका है और उसमें लिखा था कलकी आउतार की मा के नाम क्या है सुमती सुमती की मानी अमन मंदस् אני लिखा है काल की उतार चैप्टर नमबर अभी ह्वाला भी दे रहा हूं में टाइम मिल रहे चैप्टर नमबर दो वर्स स्थर स्यक्ट Number नमबर पांच साथ नव ग्यारा ı पंदरह इसमें लिखा है कि उसके वालिद का नाम है विश्नययास हम मतलब खुडा कमन की जगा है उस में लिखा है कि वो उस फैमिली में पैदा होंगे जो उस इलाके के अमीर होंगे हम जानते हैं कि खुरेश के फैमिली में पैदा हुई ते हमुमस सल्लाव सल्म उसमें लिखा है कि वो बारवी तारीक माधव के दिन पे पैदा होंगे वो बारवी रब्ब्य हदरत उस्मान, हदरत अली, मैं लाभी फिल्युद्यमौल, अल्ला ताला की रह्मा सब पे हो, किसके बार में दिकर करें, उनको सबसे पहली जो वही आएंगी, वह आएंगी एक गार के अंदर, हम जानते हैं, मुहम्मत स्ललाओं को सबसे पहली वही आए गार हिरा में, फिर व पूछना चाहता हूं, आप मानते हैं किसके अउतार में, आप मानते हैं मुहम्मत स्ललाओं स्ललाओं आखरी पैगंबर है, मैं तो कुरान तीन बार पढ़ा हूं, मैं तो मानता हूं को, मानना सिर्फ जरूरी ने, अमल करना जरूरी है, मैं कहूंगा मैं खुदा को मानता गुदा की बात पreं अमना करता है मैं कहता हूँ मैं मेरे वालिद से बहुत मुपत करता हो वालिद की बेशति करता हूँ कि बात में मानता हूँ नहीं करता हूँ करता हूँ सबस्क्राइब में समझ 10-15 मिट पर बाइबल यह व favorites favorites मैं नहीं बोल रहा है कि आपके लिए कोई खुदा अलग है मेरे लिए कोई अलग है इस एक मैं जानता हूं सब्सक्राइब में एक khuda को मानते हैं वो मानते हैं खुदा की पती मानें अख्स समझाई हैं बृत प्ले जानना चाहता हूँ के इस influence मेरे सवार चूमा मत्ता ब्लाय मैं है मैं ये जानता हूं आप पैले स्टेज में आप पास कर चुकके एक khuda में मानते हैं बिलकू सही है मैं ये बात जानना चाहता हूँ कि उस खुदा के आउतार पैगंबर आखरी पैगंबर में आप मानते है क्या नहीं महम्मद पैगंबर को आप मानते कि वो आखरी पैगंबर थे क्या नहीं मानते है हो तो मानता हु मैं मुझे माल मेंना है हैं महमद पाइगंबर आखरी थे मौमिभी आहाँ महमद अन्भेने आपके लिए सबके लिए यह ना बिलकुल उपना है ऐक मजब का थोडी रहता है गुरू तो सबके रह रहता है वो एक मजब का थोड़ी गुरू रहता कि वो एक मजब के लिए हो सब मजब के लिए गुरू रहता तो वानता है मैं उसको बिल्कुल सह लेकिन ये कहना कि सब मजब यकसा है हूब हूँ ये सही ने यकसानियत है इसलिए मैंने का यकसानियत पे अमल करो आप बोलेंगे मैं सब हिंदु चीज पे अमल करूँके कई हिंदु जाते बुद परस्ती करने के लिए आपने करते अच्छी बात है अलहम्दलिल्ला इसलिए मैं आपको कॉंग्राइजिलेट करता हूँ मैं कांग्राइजिनेट करता हूँ क्योंके सनात अधर्म बुद्परस्ती नहीं करता है अलहम्दलिल्ला सुम्मा अलहम्दलिल्ला आप आदे इंत्यान में सफलता पा गए अभी ये पुछता हूँ मैं जिस आपने क्या आप अगर मुद्ल्ला सुम्म को आखरी पैगंबर मानते है तो उसके पैगाम पर अमल करना जरूरी है सिर्फ पैगाम को पढ़ना जरूरी नहीं पैगाम पे अमल करना जरूरी है अगर मैं कहता हूं मानता हूं लेकिन अमन ने करते तो कोई फाइदा ने तो ये होता है कि अपने मन से खुदा की बात तो आखरी पैगांब में खुरान शरीफ और आखरी पैगंबर मुहम्मद स्वालों में मानना जरूरी है पिर ही आप सही तरीके ते मधब को पैचान सकेंगे नहीं तुझ बोलनेगा आपको मुझे ये कहनत है तो आभी आप बोल रहे हैं आमल करना चाहिए तो मैं मौमिन बनने का पूरा कोशिश किया क्योंकि मैं मौमिन का क्या रहता है वो तीन-चार इसमें मौमिन का जो बताया था ना क्या रहता है मैं इतना याद में जितना रखा हूँ मैं जो भी यादे बोल दीजे नो प्रोब्लम जो कमिया में में पूरी कर लूँगा नहीं नहीं या जान दीजे अगर दूसरे को भी कोश्चन कुछना है, सब को मोगा मोलना चाहिए, मैं आपको परस नहीं मिलता हूँ बाद में पीछे, बाद में मिलेंगे स्टेज के बाद, इंशालला, ठीक है, आरे कुछना कि तरफ से कोई अगर सवाल हो तो घर मुस्लिम बहनों को कि बाद चाहिए, आरे कुछने रहरों का बाद चाहिए,